अलीगढ़ विभाजन की विभीषिका स्मृति दिवस पर भारतीय जनता पार्टी ने सोमवार को मौन जुलूस निकाला। वहीं भाजपा सांसद सतीश गौतम देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू पर हमलावर दिखे। उन्होंने लाखों लोगों के बेघर होने, करोड़ों बहनों के साथ अत्याचार, खून खराबा और देश के टुकड़े होने का जिम्मेदार नेहरू को ठहराया। अलीगढ़ सांसद सतीश गौतम ने कहा कि आज इसी जिन्ना की तस्वीर यूनिवर्सिटी के यूनियन हॉल में टंगी हुई। उन्होंने कहा कि हम जिन्ना जैसे लोगों का बहिष्कार करते हैं। नेहरू के रहते हुए हिंदुओं पर अत्याचार हुआ, इसी के मद्देनजर भारतीय जनता पार्टी ने आज मौन जुलूस निकालकर संदेश दिया कि सांसद सतीश गौतम इससे पहले दो बार लोकसभा का चुनाव जिन्ना की तस्वीर के नाम पर लड़ चुके हैं। तब उन्होंने कहा था कि जिन्ना की तस्वीर पाकिस्तान भेजेंगे, लेकिन अभी भी जिन्ना की तस्वीर अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के यूनियन हॉल में टंगी है। जिन्ना की तस्वीर के सवाल पर सांसद सतीश गौतम ने कहा कि धीरे धीरे अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में बदलाव आ रहा है। उन्होंने कहा कि जिन्ना की नहीं, एएमयू में एपीजे अब्दुल कलाम की तस्वीरें लगेगी। जिन्ना जैसी मानसिकता के लोग को परमानेंट दफन कर दिया जाएगा। उन्होंने एक बार फिर कहा कि जिन्ना की तस्वीर जल्द पाकिस्तान भेजी जाएगी।
जी सांसद जी।
देखिए, नेहरू जी के टाइम में कांग्रेस की सरकार में प्रधानमंत्री बनने के बाद जिस तरह से देश का बंटवारा हुआ, उसका चिन्ह हमारे भी अलीगढ़ में है, जिन्ना के रूप में जो अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में उनकी तस्वीर लगी हुई है। विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में आज मनाया जा रहा है। हमारे जिला अलीगढ़ में आज मौन जुलूस के रूप में मनाया गया, लोगों ने भाग लिया। कम से कम लाखों लोगों को बेघर कर देना, कम से कम करोड़ों बहनों के साथ अत्याचार करना, खून खराबा करना, देश के टुकड़े करना, ये नेहरू जी की सरकार में जब नेहरू जी प्रधानमंत्री थे और विभाजन हुआ था, एक तरफ जिन्ना थे, जिन्ना ने इतना दुष्टाचार किया कि हमारे हिंदू भाइयों का कत्ल किया। ट्रेन में देखो, रेलवे स्टेशन पर देखो, दुष्टाचार का अंत था। ऐसा जीवन में कभी हुआ नहीं। आज उसी जिन्ना की तस्वीर यूनिवर्सिटी के यूनियन हॉल में एक क्लोज करके रखी हुई है। हम उस ऐसे दरिंदे इंसान का, जिन्ना नामक लोगों का कतई बहिष्कार करते हैं। और जो कांग्रेस के द्वारा रहते हुए, नेहरू जी के रहते हुए जो हिंदुओं पर अत्याचार हुए, आज भारतीय जनता पार्टी के द्वारा मौन जुलूस के रूप में एक संकेत देने का काम किया।
आपने जिन्ना का फिर ज़िक्र किया, जिस तस्वीर को लेके आप दो बार इलेक्शन लड़े, क्या लगता है जिन्ना की तस्वीर अलीगढ़?
देखिए, धीरे धीरे अलीगढ़ यूनिवर्सिटी का रूप चेंज होता जा रहा है। कभी आपने सोचा था कि यूनिवर्सिटी के किसी कैंपस का नाम राजा महेंद्र प्रताप के नाम से था? नहीं था। आज सिटी स्कूल का नाम राजा महेंद्र प्रताप के नाम से है। अगर इंसान किसी कार्य में लगा रहे, वो कार्य पूरा होता है। ये कार्य भी पूरा होगा। यहाँ अब्दुल कलाम कलाम जी की जो हमारे राष्ट्रपति रहे, उनकी प्रतिमा लगेंगी। जिन्ना जैसे मानसिकता के लोगों को परमानेंट दफन कर दिया जाएगा यहाँ पर।
पाकिस्तान तस्वीर कब जाएगी जिन्ना?
यह जाएगी सब। देखिए, मैंने क्या कहा, प्रयास करिए, और जब प्रयास करेंगे मन से, एक अच्छी दृष्टि से, विजन लेके, वो कार्य अवश्य पूरा होगा।
आज आपकी तिरंगा यात्रा सेंटर पॉइंट तक जाने वाली थी, आखिरकार ये टर्न कैसे ले गई?
ऐसा नहीं है। कारण क्या है, मौन जुलूस था। मौन जुलूस एक संकेत संदेश देने का कार्य होता है। वहाँ पर क्या था, ट्रैफिक ज़्यादा होने के कारण लोगों को परेशानी न हो, उसको देखते हुए इसको इस तरह से बीच निकाला।
ठीक।